हेलो दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे शुरू करेंगे हम रेसिपी। तो चलिए सबसे पहले आपको जैसे कि पता है आपको mattha ke aloo या dahi ke aloo हम बनाने वाले हैं। तो mattha ke aloo मट्ठा से बनते हैं, dahi ke aloo दही से बनते हैं, लेकिन दही को भी हम मट्ठा इस तरीके से बना लेंगे यहाँ पे। तो मैंने ले लिया है इसमें एक कटोरी के लगभग दही और दही को बस अच्छे से विस्कर से फेंट लेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो इसे बड़ी वाले मिक्सी के जार में डाल के भी चला सकते हैं। तो दही आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले लीजिए। दही अगर ज़्यादा खट्टा है तो कम लीजिएगा, पानी की मात्रा ज़्यादा रखिएगा, क्योंकि ये घर का ताज़ा जमाया हुआ दही है। सो हमने जो है यहाँ पे दही अच्छे से ले लिया है। यहाँ लिए हैं छः मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। आलू की मात्रा आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब यहाँ पे आलू को हम मोटा मोटा तोड़ लेंगे, यानी कि कुछ इसके टुकड़े भी रहने चाहिए और कुछ इसे थोड़ा हम अच्छे से मैश भी करेंगे। और ये देखिए इस तरीके से आलू आपने मैश करनी है। बहुत ज़्यादा भी मैश मत कर दीजिए, बहुत ज़्यादा चाकू से तो बिल्कुल मत काटिएगा, हाथ से ही तोड़िएगा। अब हम चलते हैं गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा ली है मैंने, इसमें डाल दिया है दो चम्मच सरसों का तेल। कोई भी कुकिंग ऑयल आप ले सकते हैं। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तो डालिए एक सूखी लाल मिर्च, या जिस हिसाब से जितने लोगों के लिए बना रहे हैं। यहाँ पर मैं बना रही हूँ लगभग तीन लोगों के लिए, तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पे एक सूखी लाल मिर्च डाल दी है, आधी छोटी चम्मच डाल दिया है जीरा, थोड़ी सी हींग और लहसुन और हरी मिर्च डालनी है। लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल मैं नहीं करती हूँ इसमें, आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। लहसुन मैंने यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा लिया हुआ है, लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इसमें। और जैसे ही जो है दोस्तों लहसुन अच्छे से हो जाएगा तो इसमें डाल दीजिए एक छोटी चम्मच आटा या फिर बेसन। इसे आप इसी तेल में धीमी आंच में भून लीजिएगा। अगर आंच को तेज़ रखेंगे तो आटा या बेसन जो भी डालेंगे वो जल जाएगा और सब्ज़ी का टेस्ट बेकार हो जाएगा। और अब यहाँ पे डाल दिया था मैंने आधा छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर और अब यहाँ डाल देंगे आलू और आलू को इस मसाले के साथ कर लेंगे फ्राई। अब देखिए जो यहाँ पर हमने एक चम्मच आटा डाला हुआ है ना तेल में, जो हमने उसे भूना है, वो आटा क्या करेगा, बहुत ही अच्छा सोंधापन ऐड करेगा इस रेसिपी में, साथ ही साथ में गाढ़ापन देगा, एक अलग सी जो बाइंडिंग आ नहीं आ पाती है dahi ke aloo में वो आएगी और स्वाद भी अच्छा आएगा। तो आप बेसन या आटे में से कुछ भी ले सकते हैं एक चम्मच। अब यहीं पर हम डाल लेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक पहले थोड़ा डालिएगा, बाद में स्वाद चेक करके फिर डाल लीजिएगा। अब यहाँ पे डाल दिया एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर, क्योंकि लाल मिर्ची पाउडर तो हम यहाँ यूज़ नहीं करने वाले हैं। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे।
आलूओं को। अगर आपको कोई टुकड़े बड़े लग रहे हों तो इन्हें तोड़ सकते हैं चम्मच की सहायता से। आप क्या कीजिए, गैस की फ्लेम को आप जब भी दही ऐड करने वाले हों या मट्ठा ऐड करने वाले हों dahi ke aloo बनाते वक्त, तो आप गैस की फ्लेम को एक मिनट के लिए बंद भी कर सकते हैं या फिर बिल्कुल धीमा कर दीजिए। थोड़ा थोड़ा करके आप इसमें ऐड कीजिए और बराबर चलाते रहिए। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखिए। तेज़ कर देने से या फिर अगर आपने ठंडा ठंडा दही निकाला है फ्रिज से और इसके बाद ठंडा दही एकदम गरम गरम आलूओं में डाल देंगे तो भी जो दही है वो बहुत जल्दी से फट जाता है और बहुत अजीब सा फटता है, यानी कि पानी एकदम ही अलग हो जाता है, जिससे जो है आलू का, dahi ke aloo का जो जो सब्ज़ी बनती है उसका टेस्ट बहुत गड़बड़ हो जाता है। तो आप अवॉइड करें, जब भी आपको mattha ke aloo, dahi ke aloo बनाने हों तो जो भी दही मट्ठा आपका फ्रिज में रखा है उसको एक दो घंटे पहले अलग निकाल के रख लें। मैं इसे चलाती रहूँगी बराबर जब तक कि इसमें इस तरीके से उबाल नहीं आ जाएगा। तो जब इसमें उबाल आ जाएगा तब हम इसे छोड़ सकते हैं और mattha ke aloo को आप पका लीजिए लगभग तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे। अब जो है mattha ke aloo क्या होता है, किसी किसी को बहुत ज़्यादा गाढ़े पसंद होते हैं, किसी किसी को थोड़े से पतले पसंद होते हैं। तो मुझे थोड़े पतले पसंद हैं तो मैंने उसी तरीके से बनाए हैं। हरा धनिया ज़रूर डालिएगा अगर अवेलेबल है तो, इसके साथ बहुत ही अच्छी जाती है। और साथ ही साथ एक टिप देना चाहूँगी कि जब आप इसे सर्व करेंगे तो थोड़ा सा गर्म सर्व कीजिएगा, बिल्कुल ठंडा भी नहीं, हल्का गर्म, और घी ज़रूर डालिएगा। सो देखिए हमारे जो mattha ke aloo हैं या dahi ke aloo हैं, कानपुर साइड में बहुत ही फेमस है। गर्मियाँ जैसे ही आती हैं ना तो इस रेसिपी की बहार आ जाती है, बहुत ही अच्छी लगती है। अक्सर लौकी, कद्दू और तुरई, भिंडी खा के जब मन भर जाता है ना तो ये मट्ठे के जो आलू हैं ना बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आपने कभी नहीं बनाया है तो। और मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी और वीडियोस को देखते रहने के लिए।